वीआईपी प्रमुख मुकेश सहनी के पिता जीतन सहनी गांजा और शराब बिकवाते थे और ये आरोप लगाया है क़ाज़िम अंसारी की पत्नी ने और कहा है कि ये सब काम करते थे ये और पूरे गांव वालों को भी पता है इसके बारे में। क्या आरोप लगाया है जिसके बाद कहानी ने नया मोड़ ले लिया है, इसके बारे में हम आपको रूबरू कराएंगे। लेकिन उससे पहले मेरा नाम है रजत और आप देख रहे हैं Janta Junction. वीआईपी प्रमुख मुकेश सहनी के पिता जीतन सहनी के हत्याकांड ने अब नया मोड़ ले लिया है, जहां पे क़ाज़िम अंसारी की पत्नी नज़राना खातून ने एक एक करके जो आरोप जीतन सहनी के ऊपर लगाया है उसे सुनने के बाद आप भी चौंक जाएंगे, आप भी ये सोचने पे मजबूर हो जाएंगे कि क्या इस बात को लेके भी इस तरीके का माहौल बन सकता है, क्या इस बात को लेके भी हत्या जैसे वारदात हो सकते हैं क्या। आपको सब कुछ समझाएंगे हम और आपको बताएंगे भी। सबसे पहले नज़राना खातून के पास मीडिया पहुंचती है ये जानने के लिए कि उनका पति ये काम क्यों किया, जिसमें नज़राना खातून ये बताते हुए नजर आती हैं कि उनके पति तो उस रात उनके साथ सो रहे थे, वो तो बाहर गए ही नहीं हैं। पुलिस ने जबरदस्ती उनकी गिरफ्तारी की है और पीट पीट के उनसे ये कबूल करवा लिया है कि वही जीतन सहनी के कातिल हैं। जबकि जीतन सहनी और क़ाज़िम अंसारी के बीच जो रिश्ते थे वो चाचा और भतीजे जैसे रिश्ते थे और हमेशा जब भी कुछ हमारे यहाँ बनता था अच्छा तो वो कहा करते थे कि आप हमको दो, थोड़ा सा हम अपने चाचा जी को दे के आते हैं। लेकिन मामले ने तब तूल पकड़ा जब उनकी गिरफ्तारी हो जाती है जीतन सहनी के ही हत्या में, और उसके बाद उनकी पत्नी नजराना ने लगातार एक एक करके जीतन सहनी के ऊपर भी आरोप लगा दिया। उन्होंने कहा कि वो खुद शराब पीते थे, मेरे पति को भी जबरदस्ती शराब पिलवाते थे और कहते थे कि तुम भी शराब पियो। यहीं तक नहीं, वो शराब और गांजा भी जो है वो बिकवाते थे और ये बात पूरे गांव वाले को मालूम है, ये सब कोई जानता है कि जीतन सहनी गांजा और शराब भी बिकवाते थे। इससे पहले कुछ और भी आरोप लगाए गए थे उनके ऊपर कि वो सूद के ऊपर पैसा लिया करते थे और जिसका विरोध किया था मुकेश सहनी ने कि ऐसा कुछ भी नहीं करते थे वो, बिल्कुल नहीं, वो लोगों की मदद करना चाहते थे और लोगों की मदद करते थे। जबकि पुलिस ने जो इंक्वायरी की थी उसमें साफ तौर पे ये बात सामने आई थी कि जो भी चार आरोपी पकड़े गए हैं उनमें से तीन आरोपी ने इनसे सूद पे पैसा लिया था। वहीं पे किसी का गाड़ी का कागजात और गाड़ी गिरवी था, किसी का जमीन का कागज उनके पास था, किसी के घर का कागज उनके पास था और ये जो लोगों ने हत्या को अंजाम दिया वो सब लोग जीतन सहनी से सूद लिए थे। उसके बाद नजराना खातून का जो बयान आया जिसमें ये बात वो बता रही हैं और कह रही हैं कि ये शराब भी बिकवाते थे, गांजा भी बिकवाते थे और मेरे पति शराब नहीं पीते थे तो जबरदस्ती कहते थे कि पी लो, शराब पी लेना चाहिए। इस तरीके का बयान जब से सामने आया है नजराना खातून का, उसके बाद बिहार में सियासत और ज्यादा गर्म हो गई है। सब लोग कहीं ना कहीं इस बात को लेके और ज्यादा चर्चा कर रहे हैं कि आखिरकार इस मामले की सच्चाई क्या है। जो नजराना खातून ने अपना बयान दिया है उसके बाद कहीं ना कहीं नजराना खातून के बयान को लेके भी मामला तूल पकड़ रहा है कि क्या जीतन सहनी शराब और गांजा बिकवाते थे या फिर वो सूद पे पैसा लेके जमीन के कागजात गिरवी रखते थे। इस बात ने पूरे बिहार में एक बार फिर से घमासान मचा दिया है और एक बार फिर से जीतन सहनी के जो भी काम है वो कटघरे में खड़े होते हुए नजर आ रहे हैं। हालांकि मुकेश सहनी ने इससे पहले भी बयान दिया है कि पुलिस इस मामले को अलग रंग दे रही है, पुलिस को जो जांच करना चाहिए वो नहीं कर रही है बल्कि कुछ और ही जांच करने में लगी हुई है और इसीलिए उन्होंने डीजीपी को ज्ञापन भी सौंपा था। और अब जब नजराना खातून का बयान सामने आया है तो ये मामला और तूल पकड़ सकता है, इस मामले के ऊपर और भी सियासत हो सकती है। बाकी आपको क्या लगता है, नजराना खातून के बयान में कितनी सच्चाई है या नजराना खातून झूठ बोल रही हैं? आप कमेंट करके अपना विचार हम तक जरूर पहुंचा सकते हैं। बाकी आप देख रहे हैं Janta Junction और मेरा नाम रजत है।